मनोज सर की एक बहुत बड़ी खास बात है उनका आइस ब्रेकिंग टेक्निक। वो आपके साथ इतना समय गुजार लेते हैं ना before shooting of the film कि आपको लगता है अरे वाह। मनोज सर खुद भी बोलते हैं कि अकेला सेट है जहाँ कोई लड़ाई नहीं हुई। आज भी तीस साल के करियर के बाद भी वो इंसान ऐसे ही काम कर रहा है जैसे उनकी पहली फिल्म है।
दूसरा सीजन कब आ रहा है?
यार ये तो अभी मैं नहीं बता पाऊंगा, बट ये मैं बता सकता हूँ कि हो चुका है शूट।
Breaking news.
मैं कह रहा हूँ कि ठीक है, आप ये कह सकते हैं कि यार लोग हर्ट होते हैं तो हो लेने दो, लेकिन ऐसा नहीं होता, मेरे को नहीं लगता ऐसा होता है। ये तो वही बात हो गई कि मैं गाली दे दूं, अब यार तुम देख लो, मैंने तो दे दी भाई।
Manoj Bajpayee बहुत बड़े एक्टर हैं, उनकी एक पिक्चर आ रही है sirf ek hi bandaa kaafi hai. पर फिलहाल हमारे पे, हमारे पास यहाँ पे दो बंदे हैं, फिल्म के प्रोड्यूसर विनोद और डायरेक्टर अपूर्व। कैसे हैं आप लोग?
बहुत बढ़िया, thank you.
बहुत बढ़िया, थैंक यू सो मच।
तो आपकी ये पहली फिल्म है, आ, फिल्म ही पहली है, बाकी आपने सीरीज़ और ये सब काम किए हैं, तो क्या प्रेशर था? और सबसे बड़ी बात है manoj bajpayee के साथ काम करना था, क्या चल रहा था दिमाग में?
देखिए प्रेशर तो होता ही है, प्रेशर क्योंकि जैसे ही मनोज सर आ जाते हैं, और इससे पहले हमने वेब शोज़ किए थे मैंने, तो ठीक है मतलब, लेकिन मेन क्या था ना कि कहानी से मैं बड़ा अटैच हुआ, क्योंकि ये जिस तरह का मुद्दा था उससे मैं भी विश्वास रखता हूँ उस पर, और मेरे को बड़ा ख़राब लगता था जब ये, जब मैंने ये कहानी सुनी। तो जब आपको एक बारी कहानी पे भरोसा हो जाता है ना, तो आपका आधा प्रेशर वहाँ रिलीज हो जाता है कि चलो हमारी कहानी अच्छी है। उसके बाद विनोद सर, मनोज सर, ये दोनों ऐसे इंसान हैं कि ये डायरेक्टर से प्रेशर रिलीज करते हैं, ठीक है, कि तू टेंशन मत ले। और स्पेशली जब मेरी पहली फिल्म है तो डर तो लगेगा, जाहिर सी बात है, बट ठीक है इतने कि हम घिसाई कर चुके हैं चौदह साल पंद्रह सालों में कि हमें वो भी पता है कि यार ठीक है ये प्रेशर्स आएंगे और आपको हैंडल करना आना है। बट अल्टीमेटली क्या होता है कि मनोज सर की एक बहुत बड़ी खास बात है उनका आइस ब्रेकिंग टेक्निक। वो आपके साथ इतना समय गुजार लेते हैं ना before shooting of the film कि आपको लगता है अरे वाह, क्योंकि डायरेक्टर का और क्या डर है कि स्क्रिप्ट में टाइम नहीं बिता रहा, प्रोड्यूसर का क्या डर है कि यार एक्टर टाइम नहीं दे रहा डायरेक्टर को।
हाँ, यही मेरा सवाल है, ये आइस ब्रेकिंग वाला, कि आप जब पहली बार गए थे मनोज जी के पास तो क्या, क्या तैयारी करके गए थे और क्या वो आइस ब्रेकिंग मोमेंट क्या था?
तैयारी कुछ नहीं होती, देखिए किसी भी, और मनोज सर के स्टेचर जैसे एक्टर के लिए तैयारी वो इंसान नहीं देख रहे हैं, वो पहले देख रहे हैं कि जो माल लाए हो ना स्क्रिप्ट वो कैसी है, ठीक है, क्या क्वालिटी है स्क्रिप्ट की। और वंस दैट इज फिक्स्ड तो देखो कोई किसी भी एक्टर को ना स्क्रिप्ट देख के लगता है कि इन्होंने कितना काम किया हुआ है या इन पे कितना मैं भरोसा कर सकता हूँ। स्क्रिप्ट ही वो, अ, मेजरिंग क्राइटेरिया है। तो हमारी थैंकफुली हम लोग का ड्राफ्ट उनको पसंद आ गया था और उसके बाद उन्होंने चेंजेस सजेस्ट किए, तो हमने बाय द टाइम हम शूट पे गए तो अट्ठारह ड्राफ्ट लिख चुके थे स्क्रिप्ट के। तो बहुत सारी मेहनत करी है, बट, अ, जैसे ही उनको स्क्रिप्ट पसंद आ गई उन्होंने कहा कि ठीक है मैं अब ये कर रहा हूँ। और उसके बाद उन्होंने हमारे साथ समय बिताना शुरू किया। बाय समय बिताने का मतलब ये फ़ोन करते थे कि चार बजे तेरे घर पहुँच रहा हूँ रीडिंग के लिए, और आते थे रोज़ तीस दिन रोज़ आते थे। जो इतना जब आप समय बिता लेते हो ना तो आपका वो प्रेशर और वो डर खत्म हो जाता है, क्योंकि अब आपको पता है आपके एक्टर को किरदार घुटा हुआ है, अब जो भी होगा ना वो हम देख लेंगे।
तो वो बड़ा ईजी प्रोसेस था। और फिर विनोद सर वैसे प्रोड्यूसर हैं जो इंटरफेयर नहीं करते। एक बार उन्होंने बोल दिया देख तेरे को दे रहा हूँ, अब तेरे को दे रहा हूँ, अब जो आएगा ना वो तेरा आउटपुट है। ऑब्वियसली चेंजेस सब तो वो तो फीडबैक प्रोसेस का हिस्सा ही है, बट एक होता है कांस्टेंट माइक्रो मैनेजमेंट, वो कभी भी नहीं रहता विनोद सर के साथ, तो मेरे को बहुत ही अच्छे लगते हैं।
ठीक है, अभी आ, अभी आए, अभी आएंगे हम लोग मनोज सर पे, बाद में लौट के आएंगे, पहले अभी आते हैं विनोद सर पे। <laughs> ये आ, प्रोड्यूसर की, मैं दर्शकों के लिए समझना चाहता हूँ कि प्रोड्यूसर की गेम में कब एंट्री होती है? क्या शुरू से ही एंट्री होती है जब स्क्रिप्ट आती है? सुधीर मिश्रा का हम लोगों ने एक इंटरव्यू किया था तो वो कह रहे थे कि आ, प्रोड्यूसर को उतना क्रेडिट नहीं मिलता, पर मुझे ऐसा लगता है कि डायरेक्टर और राइटर के, एक्टर के बराबर उसको क्रेडिट देना चाहिए, क्योंकि वो सब, आपका तो कुछ रिस्क पे नहीं है, उसका तो सब कुछ।
ज़्यादा मैं तो मैं, ये बात मैं मानता हूँ, सॉरी आपको कट कर रहा हूँ सर, कि मैं ये मानता हूँ कि एक्स अमाउंट बीस करोड़ तीस करोड़ कोई लगाता है वो प्रोड्यूसर लगा रहा है, आपके सगे दोस्त नहीं लगाते, आपके सगे रिश्तेदार नहीं लगा रहे हैं, लेकिन कोई आप पे डायरेक्टर एक्टर पे कोई इतना पैसा लगा रहा है तो प्रोड्यूसर ही है, तो उसका क्रेडिट उतना ही बड़ा होना चाहिए, इनफैक्ट ज़्यादा बड़ा होना चाहिए, ये मेरा मानना है। नहीं नहीं सच में, और मैं तो सर इस बात को बिलीव करता हूँ कि भाई उस, उस इंसान की कदर होनी चाहिए कि इतना पैसा आप पे भरोसा लगा के रिस्क ले रहा है वो इंसान।
हाँ, मतलब रिस्क तो सबसे बड़ा उसी का है ना,
और किसका रिस्क है? बाकी तो सब इमेज है ना, बाकी सबकी इमेज रिस्क पे है।
चलिए अब आप ये बताइए कब प्रोड्यूसर की कब गेम में एंट्री होती है, क्योंकि आप ग्यारह सौ पिक्चरें कर चुके हैं, उन, उनके साथ आप जुड़े हुए हैं, अलग-अलग मौक़ों पे जुड़े रहे आप अलग-अलग फिल्मों से। तो अब आप बताइए, दर्शकों के लिए मैं समझना चाहता हूँ तो उदाहरण से समझाइएगा। जैसे मान लीजिए ये फिल्म आई बंदा आपके पास, तो फिर क्या कैसे सीन रहा ये?
तो बेसिकली जैसे बंदा का स्टोरी हमारे पास आया, एक जो लॉयर हैं पीसी सोलंकी, उन्होंने ये लाइफ जी है, उनका एक लाइफ का ये इंसिडेंट, ये पार्ट रहा है, ये केस जो है। तो जब हमारे पास में ये कहानी आई तो वहाँ से शुरू हो जाता है। वो कहानी के राइट्स पहले लिए उनसे, पीसी सोलंकी से। Then एक जहन में आया कि इसको, इसके ऊपर एक्टर कौन होगा, तो manoj bajpayee जी का नाम आया। तो manoj bajpayee के साथ में हम लोग ने काफ़ी काम किया है मैंने, because मेरे प्रीवियस रोल में, क्योंकि मैंने इतनी फिल्मों की मार्केटिंग वगैरह की है, तो then मैं मनोज जी के पास गया। उससे पहले मैं सुपन वर्मा, जो मेरा दोस्त भी है बहुत साल से, बीस पच्चीस साल से हम जानते हैं, फैमिली मैन टू तभी आई थी, और मैंने उसको फ़ोन किया, यार मेरे पास एक स्क्रिप्ट है सुपन, तू देख, मेरे पास एक स्टोरी है, स्क्रिप्ट नहीं थी, स्टोरी थी। मैंने यार मेरे को ये पिक्चर बनानी है, तू एज ए क्रिएटिव प्रोड्यूसर आ जा, फिर हम मनोज जी के पास जाते हैं। हम दोनों मनोज जी के पास गए, स्टोरी बताई कि सर ये ये कहानी है, तभी स्क्रिप्ट नहीं हुई थी। मनोज जी ने सुना, उन्होंने बोला अच्छा लग रहा है मेरे को, इसकी स्क्रिप्ट बनाओ और फिर अपन बैठते हैं। पर he was at the first instance है पंद्रह मिनट सुन के उन्होंने बोला यार इसमें मीट है, हम लोग कर सकते हैं। उन्होंने सजेस्ट किया अपूर्वा का नाम, मनोज जी ने किया।
मनोज
Aspirants देख लिया था।
तो Aspirants देख लिया था तो देन और हम लोग नहीं जानते थे इस ब्राइट डायरेक्टर को।
हम लोग भी नहीं जानते थे, हम लोग तो उस तरह जानते थे कि इनके वीडियोस आते थे। हाँ ना।
वीडियो चलते हैं एक्टिंग वाले यहाँ।
हाँ वही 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 तो तो, तो हुआ क्या कि जब उन्होंने बोला तो आ, आ, मैं इतना बड़ा फ़ैन नहीं नहीं हूँ इस चीज़ का छोटे छोटे वीडियोस वगैरह का तो मैंने अपनी बेटी को पूछा देन फ्रेंड्स वगैरह ओके यार दिस गाय नहीं नहीं डैड सुपर अब लेकिन क्या होता है अमूमन देखा जाए तो बॉस आप एक होता है कि आपके शॉर्ट फॉर्मेट वीडियोस होते हैं या ओटीटी या नो और एक हम अभी बात कर रहे हैं पिक्चर की।
छोटे छोटे क्लिप्स तब
तो फ़िल्म का जो कैनवास होता है और जो पैसा फ़िल्म में लगता है वो बहुत ज़्यादा होता है compare to a web shows मतलब जिस तरीके से।
comparatively web shows
बट
ऐसा हाँ एक मिनट मैं यहाँ काटूँगा आपको। ऐसा क्यों होता है कि फ़िल्म में ज़्यादा पैसा लगता है वेब शो में कम लगता है जबकि वेब शो के ज़्यादा एपिसोड्स होते हैं? ये ये भी मैं समझना चाहूँ।
ऐसा नहीं है देखिए वो आपको वो मैथ्स अलग है उसमें आप वो बहुत एक टेक्निकल डिस्कशन है ऐसा नहीं है कि ऐसा नहीं है कि वेब शोज महँगे नहीं होते ऐसा नहीं है वेब शोज भी महँगे होते हैं बट डिपेंड करता है कि अब आप देखिए ना किसी भी शो में माउंटिंग करनी पड़ती है मैंने जिस तरीके के शोज बनाए थे उसमें माउंटिंग नहीं थी उतनी ज़्यादा तो पैसा कम लगा था है ना? और हर एक प्रोड्यूसर का एक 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 वो होता है कि कितना वो पैसा लगा सकते हैं है ना? तो और फ़िल्म में तो बिकॉज़ आपका कैनवस बड़ा है पूरा इंडिया हिंदुस्तान देखने वाला वो फ़िल्म को तो आपको उस तरीके से पैसा लगाना पड़ता है।
ठीक है चलिए हम वहीं लौट के आते हैं।
हाँ तो ऑब्वियसली जब आप manoj bajpayee जी के साथ में काम करने चाह रहे हो तो देन एक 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 रेस्पेक्टेबल पिक्चर भी बनानी पड़ती है।
फिर?
तो एज अ डायरेक्टर और एक एक नया डायरेक्टर के हिसाब से अगर उसको कोई चीज़ चाहिए जिससे वो फ़िल्म में पैसा फ़िल्म में जाता है, यानी आपके हर के यार मेरे को यहाँ शूट करने का है, मुझे इतने लोग चाहिए, मुझे ये टेक्नीशियन चाहिए, मुझे ऐसा कैमरा चाहिए, इतने लाइट्स चाहिए, अगर एक कोई बड़ा सीन है तो मुझे उसमें दो हज़ार पाँच हज़ार जूनियर आर्टिस्ट चाहिए, वी एफ एक्स, तो ये सारी एक फ़िल्म मेकिंग का प्रोसेस जो होता है, तो तब आप एज अ प्रोड्यूसर क्या करते हैं? एक एक्टर का भरोसा आपने जीत लिया कि उसने आपकी फ़िल्म बनाने का, फ़िल्म में का, काम करने के लिए हाँ बोल दिया, अब डायरेक्टर है, क्योंकि फाइनल पिक्चर फिर डायरेक्टर एक्टर बनाते हैं, आप आप तब बैक सीट ले लेते हो, आपने कहानी लिया, एक्टर को कंफर्म किया कि हाँ आप कर रहे हैं, डायरेक्टर है, देन फिर आपको इस प्रोसेस में जुड़ना होता है कि आपका फंड फ्लो, आपका कैश फ्लो से लेके requirement, everything has to be you know up to the mark कि भाई अच्छी पिक्चर बनेगी। एंड फ़िल्म देखने के बाद में हम लोग को लगा कि जितने भी डिसीजन हमने लिए थे इस फ़िल्म को लेके कि Apoorva should direct the film, and फिर इसकी जो चॉइस थी कि मेरा नया जो डीओपी होगा वो नया है, उसकी भी पहली पिक्चर थी।
अच्छा।
पहली पिक्चर का मतलब मैं फ़िल्म फ़िल्म की बात कर रहा हूँ, क्राफ्ट की बात नहीं कर रहा हूँ।
हाँ हाँ
तो आज वो हो गया, एक कास्टिंग हमारा था, वो लड़का नया था Shivam Gupta, and everybody, each and everybody ने वहाँ पे कमाल काम किया। इनफैक्ट एक्टर्स, एक हमारी जो इसमें जो लड़की बच्ची है अदरीजा, माइंड ब्लोइंग है।
Surya Mohan Kulshreshtha जी, विपिन सर, विपिन शर्मा, बहुत अच्छा काम किया है।
Surya Mohan, हाँ, कुछ विपिन सर,
Surya Mohan Kulshreshtha तो लखनऊ का बहुत बड़ा नाम, मैं लखनऊ से हूँ, बहुत
हाँ बस वही है।
बहुत लेजेंड एक्टर हैं और बहुत ही सिंसियर, उनकी सिंसियरिटी देखने वाली है। वो हम में से किसी से उस तरीके से बात नहीं करते थे क्योंकि चौबीसों घंटे कैरेक्टर में रहते थे। एक दिन तो वो पुलिस वैन में ही बैठे रहे, हम सब लंच कर रहे हैं और पुलिस वैन में बैठे रहे कि यार वैन में बैठने का सीन है तो यहीं बैठा रहूंगा मैं दिन भर। तो कमाल के एक्टर हैं, बहुत इंस्पायर होने वाले लोग, इंसान है वो।
नहीं, और ये फिल्म जब भी आप देखेंगे तो आपको लगेगा कि अरे, मतलब क्योंकि लोगों ने देखा नहीं उनको। I think I don't think picture में देखा है।
या, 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 मतलब उतना ज़्यादा नहीं देखे गए।
इस फिल्म के बाद में एक होता है
कुछ कुछ चंक्स देखे हैं छोटे मोटे।
हाँ,
नहीं, नहीं, पर क्या होता है ना, आज हम ये, ये नहीं सोचते कि जो किरदार है, जब वो, जब एक्टर उस किरदार को उस तरीके से निभाता है कि उसमें तब उसकी आपको महानता दिखेगी उस एक्टर की, अरे बॉस ये तो क्या कमाल कर दिया है।
हम्म, बहुत बहुत मतलब मैंने तो उनका बहुत प्लेज देखे हैं उनके। अभी भी मैं घर गया था तो उनका एक <laughs> प्ले देख के आया था, तो बहुत डायरेक्ट भी बहुत करते हैं वो, एक्टिंग अब कम कर दी उन्होंने, डायरेक्शन ज़्यादा करते हैं। खैर, ये आपका एकदम अलग काम है क्योंकि आपने इससे पहले ऐसा कंटेंट बनाया है जो इमोशनल है, थोड़ा रिलेटेबल है, जैसे आपकी सास बहू अचार थी, ठीक है, तो ये एकदम अलग है। इससे पहले आपने बताया कि तैयारी की, कुछ कुछ बहुत तैयारी नहीं की, बस स्क्रिप्ट आई, चीज़ें हो गई। manoj bajpayee को डायरेक्ट करना कैसा रहा, क्योंकि वो हर किरदार में एक तरह से जान फूंक देते हैं, वो उनका सीन ये रहता है कि एकदम उसी में लगे रहते हैं, ऐसे गली गुलियाँ की वो बात करते हैं, अलग अलग अपनी फिल्मों की, अलीगढ़ की बात करते हैं। तो ये कैसा रहा manoj bajpayee के साथ, कैसी ट्यूनिंग रही सेट पे?
बहुत अच्छी रही। इनफैक्ट मनोज सर खुद भी बोलते हैं कि अकेला सेट है जहाँ कोई लड़ाई नहीं हुई, और उसका रीज़न ये है कि हमने तैयारी बहुत करी थी। हमने करीबन चार महीने बहुत तैयारी करी। सर अकेले वो मतलब बहुत लोगों के साथ मैं भी काम कर चुका हूँ, सर भी काम कर चुके हैं, और I think जितनी रीडिंग सर करते हैं ना अपनी स्क्रिप्ट्स की, कोई नहीं करता, इतनी रीडिंग करते हैं। और तभी मैं कह रहा हूँ कि मेरा एक कॉन्फिडेंस था कि देखिए किरदार तो ये समझ चुके हैं, अब जो भी ये बोल रहे हैं ऑन सेट एक्शन होने के बाद वो एक किरदार में ही बोल रहे हैं, तो डिफरेंसेस का पॉइंट ही नहीं था। लड़ाई कब होती है जब अभी भी क्रिएटिव डिफरेंसेस चल रहे हैं कि आप समझे ही नहीं, मैं नहीं समझ आया यार, तू नहीं समझ रहा, मैं ऐसे बोलता हूँ, वो हम पहले ही कर चुके थे तैयारी। तो जब, और दूसरी सबसे बड़ी मेरी जो लर्निंग है मनोज सर के साथ काम करने की, वो शायद क्रिएटिव नहीं है बट वो एज अ ह्यूमन है कि आज भी तीस साल के करियर के बाद भी वो इंसान ऐसे ही काम कर रहा है जैसे उनकी पहली फिल्म है। और वो मेरे लिए बड़ी बहुत बड़ी लर्निंग थी कि यार अगर मेरे को किसी की तरह बनना है तीस साल के करियर के बाद तो I would rather become like Manoj sir, जो तीस साल बाद भी फर्स्ट फिल्म की तरह एक फ्रेशर की तरह स्क्रिप्ट पढ़ रहे हैं और पढ़ते ही जा रहे हैं जब तक उनके किरदार याद ना हो जाए। वो मेरी बहुत बड़ी लर्निंग थी और मेरे को तो बड़ा मजा आया मनोज सर के साथ। खाना बहुत खिलवाते हैं आपको, बहुत। अगर उनको पता लग गया इसको मटन पसंद है, चिकन पसंद है या कुछ पसंद है, तो रोज आएगा फिर आपके लिए वो। हाँ, so he is, he treats his directors with a lot of respect. वो नया हो पुराना हो, एक्सपीरियंस हो, उससे कोई फर्क नहीं पड़ता।
ठीक है, फिर जो है लौटते हैं पैसे गणित पे। ये बताइए कि हाँ मतलब अब कोई मिल गया है हमें ढूंढे तो इतनी जल्दी प्रोड्यूसर्स आते नहीं हैं इंटरव्यू देने। तो मेरा एक ये सवाल है कि ओटीटी पे ये कैसे तय होता है कि पिक्चर हिट हो गई? लोग बता रहे थे कि इतने लोगों ने देख लिया, कर लिया। भाई सामने तो जब फिल्म हिट होती है तो पता चलता है इतना कमाया इतना, पर उसमें कैसे तय होता है कि पिक्चर हिट हुई कि नहीं हुई?
आज एक्चुअली क्या है ना, सोशल मीडिया के हिसाब से अगर पिक्चर जब देखते हैं लोग, अभी जैसे ये फिल्म zee5 पे आएगी तेईस तारीख को, हमने ट्रेलर लॉन्च कर दी है, तो एक लोग है ना अभी उनके हाथ में है ना सोशल मीडिया, तो शुरू कर देते हैं, अच्छा लगा खराब लगा, डरते तो है नहीं किसी से अभी, एंड कहीं जाना नहीं है, तो अपना वॉइस दिखता है वहाँ से, एंड then you map, आप मैप करते हो कि अच्छा इतने लोगों ने ये ट्रेलर देखा, इतने मिलियंस लोगों ने देखा, इतने लोगों ने कमेंट किया, इतने लाइक लाइक किया, ये सारे लिखे लिखे गए। ये होता है प्री आपका जब भी प्रमोशन, जैसे अब हम यहाँ आए, हम प्रमोशन करने आए कि भैया हमारी फिल्म आ रही है, sirf ek bandaa kaafi hai, तेईस तारीख को zee5 पे, लेकिन आप देखना जरूर। ट्रेलर ने ऑलरेडी एक काम कर दिया हमारा। अब जब ट्रेलर के बाद में जब फिल्म आएगी, जब zee5 उसको अपने प्लेटफॉर्म पे डालेगा, ऑब्वियसली इतना सब प्रमोशन हो रहा है, तो उनके पास में ये होता है कि 48 आवर्स में कितने लोगों ने पूरी पिक्चर कंप्लीट की। So there are certain mathematics.
जैसा यूट्यूब में होता है।
हाँ, यूट्यूब तो हो जाता है ढाई मिनट का, अभी भी अभी ये आप पूरी पिक्चर की बात कर रहे हैं, तो दो घंटे की फिल्म है, अगर समझिए एक इतने लोगों, इतने लाख लोगों ने पहले ही जब शुरू किया दो घंटे की पूरी पिक्चर देख ली, कुछ लोगों ने एक घंटा देखी, फिर उसके बाद में लेकिन 48 आवर्स में पूरी पिक्चर कंप्लीट कर ली। तो इससे हमें पता चलता है कि कितने लोगों ने पिक्चर देखी, कौन से हाई पॉइंट्स हैं। देखिए ये क्या होता है थिएटर में और ओटीटी में एक बहुत बड़ा फर्क है। ओटीटी के प्लेटफॉर्म में आपको बहुत डेटा मिलता है कि आदमी कहाँ बैठ के पिक्चर देख रहा है, उसके एज ग्रुप क्या है, उसने कौन से हाई पॉइंट थे, क्या उसको मतलब एक होता है ना कि लोग यहाँ पे आके पॉज कर देते हैं या यहाँ से वापस पिक्चर देखते हैं किस तरीके से, तो ये सारे नंबर्स हमारे लिए बहुत इंपॉर्टेंट हो जाते हैं।
किस एज ग्रुप का
ठीक है, ये तो हो गई देखने वाले नंबर्स की बात। अब आते हैं कमाने वाले नंबर्स पे। ये बताइए कि जब मान लीजिए कोई फिल्म रिलीज़ होती है या फिर तो प्रोड्यूसर अपना पैसा, जैसे मान लीजिए फिल्म तो उसमें तो हमें पता चल गया कि फिल्म उसमें रिलीज़ हुई थिएटर में तो इतने पैसे कमाए, उसके टीवी राइट्स बेच दिए, ये कर दिया, वो कर दिया। प्रोड्यूसर ओटीटी से कैसे पैसा कमाता है?
सेम देखिए जैसे ओटीटी अभी यार जैसे zee5 की अगर मैं बात करूँ, हमने जी स्टूडियो को फिल्म दी, तो होता ये है कि जब उनको भी मालूम है कि इतने साल का एक्सपीरियंस वाला बंदा अभी प्रोड्यूस कर रहा है पिक्चर, और उसमें सबसे बड़ी बात है कि भैया मनोज सर ने हाँ बोली पिक्चर, यानी उनके उसमें एक कहानी में दम तो होगा, प्लस उनकी खुद की क्रिएटिव टीम होती है जो एनालाइज करती है कि ये सब्जेक्ट या ये फिल्म जो है वो हमको लेनी चाहिए। फिर बिफोर वी शूट या शूटिंग के दौरान हमारा एक प्राइस नक्की हो जाता है कि भैया ये यूटीटी, ये ओटीटी का प्राइस है, ये सैटेलाइट का प्राइस है और म्यूजिक, ये तीन प्रॉपर्टी होती है थिएटर के अलावा। तो आपको हमेशा ये होना चाहिए बॉस प्रॉफिट अगर कमाना है तो it has to be जो सेलिंग प्राइस है आपका उसका माइनस कुछ करना पड़ेगा।
हम्म, हम्म, वही वही सिंपल, हाँ।
सिंपल गणित की बात कर रहा हूँ कि भैया अगर सौ रुपये में आपकी सारी राइट्स बिकी हैं तो आपको अस्सी रुपये में पिक्चर बनानी पड़ेगी।
पिक्चर बनाने की जाहिर।
आप ये भी नहीं कर सकते पचास में पिक्चर बनाओगे तो सौ रुपये वाला बोलेगा भैया तूने मेरे से लिया सौ रुपया, डाला नहीं, दिख जाता ना फिल्म में दिख जाता है। तो एज अ प्रोडक्शन हाउस आपको एक थोड़ा ईमानदारी रखना पड़ेगा कि जो पैसा आपको किसी ने दिया है उस भरोसे में कि आप एक अच्छी पिक्चर बनाओगे तो उसको दिखना चाहिए कि वो, आपने थोड़ा प्रॉफिट मार्जिन लेके आपने पिक्चर में डाला पैसा। फिर जब फिल्म चल जाएगी उसको ज़्यादा फायदा होगा तो दूसरी बार वापस आपके पास ही आएगा या बोलेगा यार और पिक्चर बनाना भाई। तो अब हम जैसे भानुशाली स्टूडियो में हम शुरुआत अभी से हम हैं पुराने खिलाड़ी, लेकिन खुद के जब आप नया चा, चालू करते हो तो you have to you have to be trusted. हमारी इंडस्ट्री में ये बहुत इंपॉर्टेंट है कि एक डायरेक्टर को एक प्रोड्यूसर पे ट्रस्ट होना, एक एक्टर को एक डायरेक्टर के ऊपर ट्रस्ट होना, एक जो पूरी जो टीम होती है उसको हर एक आदमी एक डिपार्टमेंट होता है ना, किसी को ये नहीं बोल सकते पिक्चर खराब बन गई तो डायरेक्टर नहीं बनाई या कैमरा ने बनाई या कैमरा मैन ने बनाई वगैरह। It's a team, it's a effort, team effort. Script वाले ने बोला यार मैंने तो बहुत अच्छी लिखी थी, एक्टर ने गुफ अप कर दिया या डर, ऐसा नहीं होता है। तो इस फिल्म के साथ में चूंकि सब लोग एक ही पेज पे थे, everybody wanted to make a good film, बहुत अच्छी पिक्चर बन गई, हमने सबने देखी है and we are very proud of it.
हम्म। चलिए हम लोग भी तेईस को देखेंगे। अरुणाभ आपके बारे में कहते हैं कि जो Aspirants में संदीप भैया और अभिलाष नहीं अचीव कर पाए, जो अचीव करने में फेल हो गए, वो रियल लाइफ में अपूर्व ने अचीव किया है। और और आप भी उनको कहते हैं डिजिटल कंटेंट का स्वामीनाथन कहते हैं।
हाँ, मैं क्योंकि आ, मैं तो बहुत सालों से TVF से एसोसिएटेड रहा हूँ और डिजिटल में काफ़ी लोग आ, क्योंकि एक्टिव हैं, तो मैं तो हमेशा से बोलता था कि कि अगर वो कीड़ा ही नहीं छोड़ते ना आप तो शायद इतना बड़ा नहीं बनता वो। तो इसलिए मैं उनको बोला था कि आप स्वामीनाथन हैं। और जो वो बैलेंस की बात करते हैं वो वही है कि मैं थोड़ा छः बजे के बाद थोड़ा घर जाके चाय पी के सो जाता हूँ जल्दी टाइम पे, तो मैं वैसा वाला नहीं है कि रात के बारह बारह बजे तक काम करता हूँ, तो इसलिए वो बोलते हैं कि बैलेंस मैंने मेंटेन किया हुआ है।
अच्छा, दूसरा सीजन कब आ रहा है?
यार ये तो अभी मैं नहीं बता पाऊंगा, बट ये मैं बता सकता हूँ कि हो चुका है शूट।
अच्छा, शूट।
हाँ, बट
चलिए ब्रेकिंग न्यूज़। <laughs> चलिए अब एक दो सवाल और करेंगे फिर हम लोग ख़त्म करेंगे। एक तो ये जो पिक्चर थी ये पीसी सोलंकी की अब बायोग्राफी कर रहे हैं आप लोग, उस एक घटना पे जो उनकी लाइफ में जो घटना हुई, इसमें आसाराम ट्रस्ट ने नोटिस भेजा आपको, लीगल नोटिस भेजा कि मतलब गलत फैक्ट दिखाए गए या मतलब उनकी मानहानि हुई, चीज़ें हुई, तो इस पे क्या जवाब दिया आप लोगों ने और क्या?
I think legal ने हमारे वो अप्रोप्रिएट आंसर उनको कर दिया है, उनके वहाँ जो जो नोटिस आई थी। और कहीं ना कहीं हम हम ये बताना चाह रहे हैं कि फिल्म की कहानी जो है पीसी सोलंकी की है, और वो जो एक जो लड़की थी जो प्रताड़ित हुई थी उसकी कहानी है ये। तो आ, हमने किसी के नाम से ऐसे नहीं डाले हैं, तो उनका
और पब्लिक डोमेन की कहानी है, सबसे पहली बात है पब्लिक डोमेन पे ही है कहानी, है ना, कि हमने अपने दिमाग काल्पनिक कहानी नहीं है।
लिखी नहीं है हमने कहानी वो।
हाँ, तो वो उस तरीके से लीगल लीगल टीम ने एक रिस्पांस भेज दिया है एंड आई थिंक वो सॉर्टेड है।
हाँ।
ठीक है, अब मेरा आखिरी सवाल है कि चूँकि आप ऐसी जब ऐसी दोनों लोगों से सवाल है, जब ऐसी फिल्म बनाते हैं या फिर इस तरह की फिल्में बनाते हैं जिनमें थोड़ा पॉलिटिक्स हो, थोड़ा धर्म हो, तो उसमें क्या सेल्फ सेंसरशिप का क्या रोल रहता है? क्या सेल्फ सेंसरशिप, क्योंकि मैं उस दिन अनुपम खेर का इंटरव्यू कर रहा था तो कह रहा था जिस तरह से हम लोग तरक्की कर रहे हैं वो आज के दौर में सेल्फ सेंसरशिप बड़ी ज़रूरी है। पर ये भी कुछ लोग ये भी कहते हैं कि जनता पे आप छोड़ दीजिए कि वो जज करती है कि नहीं करती, पर वहीं दूसरे लोग ये भी कहते हैं कि अभी इंडियन ऑडियंस इतनी मैच्योर नहीं है कि वो खुद चीज़ें जज जज कर पाए। तो धर्म और पॉलिटिक्स चूंकि भारत में बहुत बड़ा मसला है, तो उस पे आप सेल्फ सेंसरशिप का क्या रोल रहता है? क्या आप लोग खुद इतने अवेयर हो जाते हैं कि चीज़ें हटाओ, कौन बवाल कराए ये चीज़ें, ऐसा क्या रहता है?
देखिए, एज अ प्रोड्यूसर और एज अ नागरिक, भारतीय नागरिक होने के सेंसिबल रेस्पॉन्सिबिलिटीज होती हैं और वो हर आदमी को लेनी चाहिए। जब भी आप किसी के किसी के बारे में बात करो या कोई तथ्य नहीं है अगर उस बात में, तो नहीं करनी चाहिए। दूसरा, ये कहानी हमने कहा जैसे पीसी सोलंकी की, तो उन्होंने नरेट की है, ये कहानी हमने लिखी नहीं है। तो ये चीज़ें हमने बहुत रेस्पॉन्सिबल तरीके से कि किसी की किसी को नीचा दिखाने के लिए या किसी की भावनाओं को ठेस पहुंचाने के लिए नहीं, लेकिन ये एक लाइफ इवेंट हुआ है, अनफॉर्चुनेट हुआ इवेंट हुआ है उस लड़की के साथ में, और उस लॉयर ने जो इतना करेज दिखाया, बिकॉज उस लड़की ने करेज दिखाया, छोटी बच्ची ने, कि उसके साथ में जो भी हुआ उसने बोला। तो I think we thought that a common man अगर इसने इतना बड़ा अचीवमेंट, एक एक हीरोइज्म uh, मैं बोल सकता हूँ, बिकॉज उसने उसने करेज दिखाया एंड उसने वो uh, उसको न्याय दिलाया।
ठीक है, मतलब मैं तो इस फिल्म के लिए ही नहीं, मैं पूरा कलेक्टिव उसमें पूछ रहा हूँ, क्या सेल्फ सेंसरशिप ज़रूरी है? क्या हम लोग आजकल ज़्यादा सेल्फ सेंसरशिप करने लगे हैं चीज़ों पे, खुद ही इतना अवेयर?
ये ज़्यादा का ज़्यादा का पता नहीं, बट मेरे को लगता है जैसे सर ने बोला हर इंसान की एक जिम्मेदारी होती है। हम कहीं पर भी जाते हैं तो खुद सोच के ही बोलते हैं ना, कहीं पर भी आप मार्केट में भी जा रहे हैं तो आप कुछ भी नहीं बोलते ना, just because we have freedom to speak. तो उस तरीके से मेरे को लगता है एज क्रिएटर्स ऑल्सो, क्योंकि जो हम दिखा रहे हैं वो कई लोग उससे इम्पैक्ट होते हैं। अब क्या दिखाना है वो आपके ऊपर है और किस तरीके से दिखाना है वो आपके ऊपर है, उसको किस समझदारी के साथ दिखाना है ताकि लोग हर्ट ना हो, वो भी तो हमारी जिम्मेदारी कहीं ना कहीं है। मैं कह रहा हूँ कि ठीक है, आप ये कह सकते हैं कि यार लोग हर्ट होते हैं तो हो लेने दो, लेकिन ऐसा नहीं होता, मेरे को नहीं लगता ऐसा होता है। ये तो वही बात हो गई कि मैं गाली दे दूं, अब यार तुम देख लो, मैंने तो दे दी भाई, ऐसा नहीं होता ना। तो आप सोच के देते हो नहीं यार मैं ये बात बोलूंगा तो शायद बुरा लग जाए उस इंसान को, वो हम परिवार में भी करते हैं, वो हम अपने दोस्तों में भी रखते हैं। तो मुझे लगता है एक थोड़ी सेंसरशिप होनी चाहिए as a as a responsible citizen of the country, वो ज़रूरी है।
ठीक बात है, सेंसरशिप होनी चाहिए, पर इस इंटरव्यू में बिल्कुल सेंसरशिप नहीं होती है। <laughs> जो भी हम लोगों ने बात की वो आपको मिलेगी। और थोड़ा हम लोगों ने अभी बात क-, अ, अभी अपूर्व कह रहे थे थोड़ा समझदारी दिखानी चाहिए, तो आप लोग भी समझदारी दिखाइएगा। और 23 को फिल्म आ रही है, देख डालिएगा। शुक्रिया।